Hello, good morning student. अब हम chapter 4 class 5 का chapter 4 पढ़ेंगे, मटेरियल ऑफ डेली यूजेस। जैसे कि जो मटेरियल हम डेली use में use करते हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है क्लॉथ। इसके बारे में हम जानेंगे। इसमें दो तीन पॉइंट बहुत ही मेन है, जो कि different type of cloth material, development of clothing materials, soil and climate condition required for the cultivation of plant fibers, cotton, jute, and last point है प्रोडक्शन ऑफ क्लॉथिंग मटेरियल। अब है पहला point different type of clothing material. अब जैसे कि हम सुबह से उठ कर के और रात में सोने जाते हैं, तब तक का अगर हम कपड़े के ऊपर ध्यान दें तो बहुत सारा ऐसा टाइमिंग होता है जिस समय में हम क्लॉथ चेंज करते हैं। अब स्लीपिंग टाइम का नाइट ड्रेस अलग होता है, स्कूल जाते हैं तो यूनिफॉर्म अलग टाइप का पहनते हैं, घर पे डेली use वाले कपड़े जो होते हैं वो अलग टाइप के होते हैं। और सबके बनाने के लिए जो जूट का जो मटेरियल का use होता है वो भी डिफरेंट टाइप का होता है। अब जैसे कि कॉटन है तो कॉटन कोई ज़रूरी नहीं है कि हम अगर, अ, सॉक्स पहन रहे हैं तो वो भी कॉटन का हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि शर्ट पैंट स्कर्ट ये जो भी पहन रहे हैं वो सारे चीज़ कॉटन का हो। तो उसमें बहुत सारे टाइप ऑफ मटेरियल लग कर के बनते हैं जो जिससे कि क्लॉथ तैयार होता है। अब है, uh, people living in different part of the country and, uh, the world wear different kind of clothes depending upon the weather condition and the culture. We can identify a person culture, uh, from the clothes worn by him or her. अब देखिए बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको, जिनके कपड़े के पहनावे से हम देख करके समझ जाते हैं कि वो किस कल्चर के हैं या फिर उनका, उम, वो कहाँ के रहने वाले हैं। Also your school uniform changes at different season in winter you wear. अब देखिए अब सीजन के अकॉर्डिंग भी, क्लाइमेट के अकॉर्डिंग भी हम अपने कपड़े को चेंज करते हैं। जैसे बरसात का समय होता है तो बरसात के समय में हम अलग टाइप का क्लॉथ पहनते हैं, ठंडे के टाइम में है हम अलग टाइप का क्लॉथ पहनते हैं, और समर के टाइम में अलग टाइप का क्लॉथ है। समर में हम लोग कॉटन कपड़ा को use करते हैं। अब उलन जो है वो कोल्ड में हम लोग use करते हैं ठंडे के दिनों में। उसके बाद जब रेनी सीजन आते हैं तो रेनी सीजन के लिए डिफरेंट टाइप का क्लॉथ हम लोग use करते हैं। तो ये जो डिफरेंट टाइप का क्लॉथ होता है उसको बनाने के लिए अलग-अलग टाइप के मटेरियल को भी use किया जाता है।
अब देखिए नेक्स्ट क्या है, किस, कितने टाइप के क्लॉथ होते हैं। अब है हिस्ट्री ऑफ क्लॉथिंग। पहले हम ये जान जाएं कि क्लॉथ, क्लॉथ जो है वो स्टार्टिंग कहाँ से हुआ। जैसा कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि ये जो एक मैन और एक वुमेन एंड एक चाइल्ड, ये एंशियंट टाइम में है, बहुत पुराने समय में ये कपड़े का खोज नहीं हो पाया था। उस समय में लोग जो है वो पेड़ की छाल को लेकर के, बड़े-बड़े लीफ को लेकर के अपने बॉडी को कवर करते थे और उसी को कपड़े के रूप में use करते थे। After people began and settle down in different communities and with the development of agriculture, they learned to wear, uh, twigs and grasses into mats, baskets and other util-, utility. अब देखिए, अब है कि जब एंशियंट टाइम में लोग एक दूसरे के साथ कम्युनिटी में, समूह में जब रहना शुरू कर दिए, तब इन, इन्होंने एग्रीकल्चर का शुरुआत किया है और एग्रीकल्चर के साथ ही ये दो लीफ को एक, एक दूसरे के साथ अटैच करके उसको एक बास्केट बनाना, मैट बनाना, ये सीख गए। और इस, इसको सीखने के बाद ये इसी सिले हुए पत्ते को एक बड़ा सा पीस बना लेते थे और उसको अपने बॉडी पे कवर करके उसको कपड़े के रूप में use करते थे। They also used to twigs climbing plants and animals fleece, wool coat of animals of hair into uh, long strands. These long strands were then woven into fabrics. In India, cotton was grown near the river Ganga during Harappa period as early. अब ये आपको इसका हिस्ट्री दे रखा है कि हड़प्पा की जब सभ्यता शुरू हुई थी उसी समय में कॉटन का खोज हुआ और उसी का ये जो कि पच्चीस सौ, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है ईस्वी पूर्व ये इस, इसका एडवेंचर हुआ था, इसका खोज हुआ था। और उसके बाद कॉटन कपड़े को जो है सिलने का काम स्टार्ट हुआ, जो कि बहुत बड़े कपड़े में एक कपड़े का बहुत बड़ा पीस टुकड़ा होता था और उसी को लोग लपेट करके उसको पहनना शुरू किए। संभवतः उसी समय से साड़ी जो कि इंडियन कल्चर के अकॉर्डिंग जो क्लॉथिंग होता है, साड़ी की खोज उसी समय से हुई। उसके बाद धीरे धीरे नीडल, नीडल का भी खोज हुआ। नीडल से अब दो कपड़े को एक साथ स्पिंच कर करके उसको पिंच कर करके और तब सूट तैयार किया गया, शर्ट तैयार किया गया, पैंट तैयार किया गया, ब्लाउज, स्कर्ट, ये सब जो है डिफरेंट टाइप ऑफ क्लॉथ को तैयार किया गया।
आज के डेट में even today fabrics like sari, dhoti, lungi and turban are worn as unstitched cloth. अभी भी बहुत सारे ऐसे टाइप ऑफ क्लॉथ हैं जिसको हम बिना स्टिच किए पहनते हैं, जैसे कि धोती हो गया, लुंगी है, जो पगड़ी बनाते हैं हम लोग, टर्बन वर्न। अब ये सब जो है बिना स्टिच के एक बड़ा सा कपड़े का टुकड़ा होता है, उसी को लपेट करके ये सब टाइप ऑफ क्लॉथ्स होते हैं। और कुछ क्लॉथ को जैसे कि शर्ट है, पैंट है, सूट, ब्लाउज, स्कर्ट, ये सब जो है कपड़े को स्टिच करके तब बनाया जाता है। अब है डिफरेंट टाइप ऑफ फैब्रिक्स। अब फैब्रिक है तो कि-, कितने टाइप का फैब्रिक होता है, तो ये दो टाइप का क्लासीफाई किया गया है, नेचुरल फैब्रिक्स और सिंथेटिक फैब्रिक्स। अब नेचुरल फैब्रिक क्या है? Fabrics made of fibres obtained from natural sources are termed as natural fabrics. They are further divided into two category, animal fabrics and plant fabrics. अब देखिए, अब नेचुरल फैब्रिक्स को भी दो भाग में बांटा गया, एक तो है एनिमल फैब्रिक। अब इसी से, इसी में आपका आंसर छुपा हुआ है। एनिमल से मिलने वाले फैब्रिक को एनिमल फैब्रिक कहते हैं, प्लांट से मिलने वाले फैब्रिक को प्लांट फैब्रिक कहते हैं। तब जैसे कि एनिमल से क्या-क्या मिलता है, fabrics obtaining from animal sources are wool. अब देखिए वूल जो है Kashmiri fur and silk, wool is obtained from the, अब वूल कैसे मिलता है, जो सिप, जो भेड़ होता है, भेड़ का जो लंबा लंबा फर होता है उससे वूल मिलता है। और वूल अब सिप जो है एनिमल है, तो एनिमल से मिलने वाले फैब्रिक्स को एनिमल फैब्रिक्स बोलते हैं। अब उसी तरह से plant fabrics, fabrics obtaining from plant are flax, ramie, hemp, cotton and jute. ये जो है वो प्लांट से मिलता है, इसलिए इसे प्लांट फैब्रिक कहा जाता है। Coconut tree bear, coconut fruit which are use in their entirely, coconut fibres are cleaned, smooth, smoothened and made into various dolls and toys with beads and colored thread to give them a decorative appearance. अब, अब ये जो कोकोनट का जो फ्रूट्स होता है, ये इसके फर से which are used in their, इसके अंदर का जो फर होता है, इस फर से भी वह डॉल बनाने का काम किया जाता है, टॉय बनाने का काम किया जाता है। जो डॉल का, उम, बाल होता है वो सब इनसे, इनसे डेकोरेट करने का भी काम किया जाता है। तो ये सारे चीज़ जो है वो प्लांट से मिलते हैं, इसलिए इसे प्लांट फैब्रिक्स कहा जाता है।
अब है सिंथेटिक फैब्रिक्स। वहाँ हम लोगों ने पढ़ा पहले नेचुरल, नेचुरल फैब्रिक्स। तो नेचुरल में दो तरह के हो गए, एक एनिमल फैब्रिक्स और दूसरा प्लांट फैब्रिक्स। एनिमल फैब्रिक्स वो हुआ जो एनिमल से मिला, जैसे कि ऊल, ऊल जो है वो हमें सीप के फर से मिलता है, तो इसलिए ये एनिमल फैब्रिक हो गया। प्लांट फैब्रिक जूट, कॉटन, ये कॉटन प्लांट से हमें जूट कॉटन मिलता है। जूट प्लांट से भी जो फैब्रिक मिलता है उससे भी क्लॉथ बनाया जाता है, तो ये हमें प्लांट से मिला, इसलिए इसे प्लांट फैब्रिक कहा गया। अब है दूसरा टाइप का आता है सिंथेटिक फैब्रिक। अब ये है कि ये खुद से बनाया जाता है, आर्टिफिशियल होता है। वो नेचुरल था जो कि गॉड गिफ्टेड था, और ये अब है कि आर्टिफिशियल है जो मैन मेड है। अब ये मैन मेड कौन कौन सा होता है? नायलॉन, पॉलिस्टर, उसके बाद हो गया टेरिलीन, ये सब जो है वो सिंथेटिक फैब्रिक्स हो गए। अब इससे रिलेटेड कुछ आपके पास ये एक्टिविटी दिया हुआ है, वो आप एक्टिविटी को कर लेंगे। ये बहुत सारे यहाँ पे दिए हुए हैं, कुछ क्वेश्चन आंसर हैं, कुछ एक्टिविटी करने के लिए दिया हुआ है, इसको आप कर सकते हैं एक एक्टिविटी। इसको कुछ इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर है, इस क्वेश्चन आंसर को भी कर लीजिएगा। और इसके बाद वाला जो कॉटन है या फिर कुछ और भी इसमें जो पॉइंट बचे हुए हैं उसको नेक्स्ट वीडियो में डील किया जाएगा। अगर इसके इसमें अभी कोई जितना अभी बताया गया इसमें अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, bye.